नमस्कार दोस्तों, फंडामेंटल इन्वेस्टर चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहाँ पे NBCC national building construction corporation company के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे इस कंपनी ने वन ईयर में बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न दिया हुआ दिखाई दे रहा है, लगभग 50% के नियर का रिटर्न है और अगर वन डे रिटर्न चेक करते हैं तो 2% के नियर का। अब यहाँ पे अचानक से लास्ट मोमेंट में इसमें बहुत अच्छा खासा वॉलेटिलिटी नजर आया और share price बहुत अच्छा खासा मोमेंटम में अपसाइड जाता हुआ नजर आया। तो यहाँ पे होता क्या है, जब भी लास्ट मोमेंटम में किसी भी शेयर में ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है तो वहाँ पे हम B T B S trade करते हैं, मतलब buy today sell tomorrow. So यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि इस शेयर में कल के दिन में भी अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। बट यहाँ पे क्या है, कंपनी पी एस यू कंपनी है। सो कभी-कभी होता क्या है, कंपनीज में कितना भी बड़ा मोमेंटम बने, जैसे कि आई टी सी हो गया या फिर बड़ी-बड़ी कंपनी जो कि पी एस यू कंपनीज होती है, उनमें लगभग टेन ईयर्स का भी ब्रेकआउट मिलता है तो वो share price ज़्यादा मोमेंटम के लिए अपसाइड नहीं जाती, आराम से यहाँ पे ब्रेकआउट देगी। जैसे कि इस चार्ट में ऐसा ब्रेकआउट मिला और कल के दिन में वापस ऐसे नीचे आ जाती है। सो यहाँ पे कुछ क्लैरिफिकेशंस मैं टेक्निकल्स में दूंगा और फंडामेंटल्स में भी देखेंगे कि क्या चेंजेस हुआ इसकी वजह से इस कंपनी का share price बहुत अच्छा खासा आज के दिन में अपसाइड गया है। सो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे ये पूछा जाता है कि क्या ये शेयर कंपनी या फिर ये कंपनी हंड्रेड रुपीज़ पार करेगी। सो इस कम, इसका आंसर मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, एक बार वो भी चेकआउट कर लेना ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट्स होते जाए, स्टॉक मार्केट की latest update मिलते जाए। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी थ्री सेगमेंट्स में काम करती है, जैसे कि फर्स्ट है project management consultancy, real estate engineering and construction company. So यहाँ पे तीन चार तीन प्रोडक्ट्स में यहाँ पे कंपनी काम करती है, जो कि अच्छा खासा उन इनकम यहाँ से इनका आ जाता है। सो कंपनी का मार्केट कैप रियली सात हज़ार नौ सौ तिरासी करोड़ रुपीज़ का है, जो कि बहुत बढ़िया है। कंपनी का करंट मार्केट प्राइस सिर्फ और सिर्फ फोर्टी फोर रुपीज़ का है, विद हाई एंड लो देखेंगे तो बाईस रुपये से फोर फिफ्टी नाइन रुपीज़ के नियर का इसने टच किया था। डिविडेंड बहुत कम दिया है कंपनी ने। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो इवन ज़्यादा होकर भी लगभग चार सौ अट्ठाईस करोड़ का फ्री कैश फ्लो होने के बाद भी कंपनी ने डिविडेंड कम दिया है। इसका मतलब इसकी मैनेजमेंट ये नहीं चाहती कि हमारे इन्वेस्टर्स को ज़्यादा डिविडेंड दे, कंपनी को खुद का बिजनेस बहुत एक्सपांड करना है, ऐसा as per free cash flow segments में लगता है। कंपनी की आर ओ सी और आर ओ ई देखते हैं, सो वो बहुत अच्छे खासे देख सकते हैं। कंपनी का आर ओ ई और आर ओ सी 19 और 14 का है, जो कि ग्रेट है। आर ओ सी का मतलब होता है return on capital employed, R O E का मतलब होता है रिटर्न ऑन इक्विटी। सो ये दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। लगभग इसके मार्केट पे देख सकते हैं, मार्केट में अच्छा खासा शेयर भी है, बट स्टिल यहाँ पे कंपनी का डेप्ट देखेंगे तो डेप्ट फ्री कंपनी यहाँ पे आपको दिखाई देगी with the highest free cash flow numbers चार सौ अट्ठाईस करोड़। मैंने दो बार कह रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये सेगमेंट है ना फ्री कैश फ्लो का, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? अगर आप राकेश झुनझुनवाला के portfolio को फेमसली फॉलो कर रहे हो, उसे बहुत ज़्यादा फॉलो कर रहे हो, तो वो जब भी कोई भी शेयर खरीदते हैं उसके अगले साल वो नेगेटिव में जा सकता है फ्री कैश फ्लो, पर जो ईयर में वो खरीदते हैं उस ईयर में वो कंपनी का फ्री कैश फ्लो कभी भी नेगेटिव नहीं होता। उनका सबसे पहला नियम ये है कि कोई भी शेयर खरीदो तो उसका free cash flow at least negative नहीं होना चाहिए। सो मैंने बहुत बार ऐसे स्टडीज़ में देखा है उनके, मुझे लगता है कि उनके मायने में फ्री कैश फ्लो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी समझिए फ्री कैश फ्लो किसी कंपनी का प्लस में नहीं है और उसको बिजनेस एक्सपेंशन करना है या फिर डिफिकल्टीज होती है बिजनेस में, आती रहती है अनसर्टनिटीज, सो उसको पे करने के लिए कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो नहीं रहा तो उनको एक तो डेप्ट उठाना पड़ेगा या फिर असेट रिड्यूस करने पड़ेंगे। कैश फ्लो कंपनी के पास अच्छा खासा है, सो मुझे लगता है कि कंपनी बहुत स्ट्रांग होती है। अगर कंपनी के बारे में बात करते हैं और यहाँ पे ईपीएस देखेंगे तो एक रुपये चालीस पैसे का ईपीएस है, बहुत ही कम ईपीएस है। कंपनी का इंटरेस्ट सिर्फ और सिर्फ सिक्स करोड़ पे कर रहे हैं विद जीरो डेप्ट। सो ये इस इंटरेस्ट किस पे पे कर रहे हैं वो हम यहाँ पे इनके बैलेंस शीट में देखेंगे दोस्तों। कंपनी के असेट्स तेरह हज़ार करोड़ से ज़्यादा है और कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग 61% की है। तो दोस्तों ये रहे इनके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट। अगर इस कंपनी की हम profit and loss statement sales देखेंगे 2014 से 2021 तक, तो लगभग इन्होंने अच्छा खासा मोमेंटम बनाया था लगभग 2018-19 में ही। लगभग देख सकते हैं 9000 करोड़ से भी ज़्यादा के सेल्स, 10,000 करोड़ के नियर सेल्स थे, वहाँ से लगभग यहाँ से यहाँ डाउन हो चुके हैं 30% तक इनके सेल्स कितने दो सालों में डाउन हो चुके हैं। और अगर मतलब 2014 से गिनते हैं तो लगभग कह सकते हैं कि 50% अप हो चुके हैं। सो ये दोनों नंबर्स इतने वाइडली बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, बट स्टिल हम इस कंपनी के अगर मार्जिन पे ध्यान देंगे तो लगभग देख सकते हैं स्लिप्ड हो रहे हैं मार्जिन। मार्जिन देख सकते हैं सिक्स परसेंट से सेवन परसेंट थे पहले, जो कि ग्रेट थे, ठीक ठाक थे, बट स्टिल पाँच परसेंट से चार परसेंट, चार परसेंट से एक परसेंट और एक परसेंट से भी दो परसेंट पे आ चुके हैं। सो ये बहुत रॉन्ग चीज़ है कि कंपनी के मार्जिन, अभी मार्जिन क्यों कम होते हैं ये पहले बताता हूँ। अगर आपका कंपटीटर है और वो बहुत अच्छा प्रोडक्ट सेल कर रहा है आपके कंपनी से ज़्यादा और कम रे, कम श, श, मतलब प्राइस में, सो आपको यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ती है और आपको भी अपने प्रोडक्ट्स या फिर services कम दाम में देने पड़ते हैं, जिसकी वजह से आपका जो ऑपरेटिंग मार्जिन है वो डाउन होता हुआ नजर आता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के प्रॉफिट देखेंगे, कंपनी ने कभी लॉस नहीं लिया, बट स्टिल अगर प्रॉफिट्स पे भी इतना बहुत बढ़िया, इतना इनका हाथ नहीं है, लगभग इन दौरान इनके जो प्रॉफिट्स थे बहुत बढ़िया थे। सो कंस्टेंटली यहाँ पे आ, कम होते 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 लगभग देख सकते हैं अठहत्तर करोड़ तक आ चुके थे, वहाँ से फिर इंक्रीज होकर दो सौ बाईस करोड़ और अभी दो सौ बावन करोड़ तक आ गए। अगर कंपनी के ईपीएस देखते हैं तो ईपीएस एटलीस्ट में कोई भी कंपनी का अगर शेयर चुनता हो तो उसका ईपीएस टेन के ऊपर ही होना चाहिए। इसका रीज़न ये होता है कि कंपनी अगर ईपीएस में स्ट्रांग है तो अपने पीई में वीक हो जाती है। मतलब समझिए कंपनी का पीई अगर ज़्यादा है तो उसका ईपीएस कम होता है। सो यहाँ पे पीई अगर लो हो जाता है ना, सो समझिए ईपीएस बहुत स्ट्रांग है और कोई भी शेयर लो पीई पे खरीदते हैं तो मतलब कभी भी देखना आप, अगर कोई भी कंपनी का ईपीएस लो है तो उसका प्रॉफिट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा। सो मुझे यही रहता है कि जब जितना भी मैं शेयर खरीदूँ उसका पीई हमेशा लो रहे, ईपीएस ज़्यादा रहे। सो इस कंपनी में ऐसा नहीं है, इसका क्या है ईपीएस बहुत कम है और पीई हाई है। So it can be a very risky.
ठीक है। पर इनके टेक्निकल्स पे देखने के बाद तो और पता चलेगा कंपनी की क्या है। और अगर इस कंपनी का शेयर कैपिटल देखा जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं 180 करोड़ का, अ, 120 करोड़ का 180 करोड़ किया गया है, जो कि गलत है। अगेन जितना ज़्यादा ईपीएस बढ़ाओगे उतना शेयर का प्राइस धीमे धीमे ऊपर जाएगी। इवन वेरी हाई वॉल्यूम, जितना भी ज़्यादा वॉल्यूम, ताकत लगा लो कितनी भी, आईटीसी में कितनी भी ताकत लगा लो, उनका भी शेयर कैपिटल बहुत ज़्यादा है। आईटीसी में कितना भी ताकत लगा लो, कितना भी लगा लो, उसका share price ज़्यादा ऊपर नहीं जाता है। इवन अभी उसने लगभग सात सालों का ब्रेकआउट दिया था, कितना सालों का, सात सालों का ब्रेकआउट था, फिर भी उसका share price दूसरे दिन 2% डाउन था। सो ये होता है कि जितना शेयर कैपिटल कम होगा उतनी ही कंपनी की अच्छी खासी प्राइस अप जा सकती है। एज पर अगर कहूँगा, M R F, M R F का जो शेयर कैपिटल है वो सिर्फ और सिर्फ 4 लाख का है और इनका 180 करोड़ का, जितना कम शेयर, शेयर कैपिटल उतना ज़्यादा share price. सो आशा करता हूँ इसमें आप समझ गए होंगे। यहाँ पे कंपनी का रिजर्व देखते हैं, सो लगभग 1021 करोड़ से चौदह सौ सत्तावन करोड़, पर यहाँ पे भी बहुत बढ़िया ग्रोथ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 40% ही इंक्रीजमेंट हुई है। अगर कंपनी के हम असेट्स पे ध्यान देते हैं तो चलिए यहाँ पे असेट्स देख सकते हैं, कंपनी डेप्ट फ्री है। सो यहाँ पे इतनी भी वरिंग की बात नहीं है कि ज़्यादा डेप्ट है तो यार क्या करें, बिल्कुल भी डेप्ट फ्री कंपनी है। और अगर इनके अदर असेट्स में ध्यान देंगे तो लगभग 4000 करोड़ के थे, वहाँ से 12,900 करोड़ तक इन्होंने लेके गए। मतलब कंपनी के अदर असेट्स पे बहुत ज़्यादा बिलीव्स है और वो कंस्टेंटली अच्छे खासे असेट्स खरीद रहे हैं। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे बहुत कुछ डिस्क्लोज करने जैसा है नहीं, बट कंपनी पे अगर अदर लायबिलिटीज़ भी ध्यान देते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं तीन हज़ार सड़सठ करोड़ से लगभग ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ तक भी, मतलब अदर लायबिलिटीज़ भी जितने असेट्स बढ़े उतने ही अदर लायबिलिटीज़ भी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। सो कह सकते हैं कि देखिए अगर अदर लायबिलिटीज़ नहीं बढ़ेंगे तो बैलेंस शीट टैली कैसे होगी, ये भी है।
तो दोस्तों आप यहाँ पे चार्ट पे देख सकते हैं nbcc अभी यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे अभी के लिए शेयर डाउन ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में चलता हुआ नजर आ रहा है। लगभग टॉप लगाया था इसने नियर सिक्सटी रुपीज़ के, वहाँ से लगभग कंटिन्यूसली डाउन चलते आ रहा है और अभी फोर्टी फाइव रुपीज़ के नियर आ चुका है। सो यहाँ पे कह सकते हैं कि सपोर्ट लिया हुआ है कंपनी ने लगभग फोर्टी रुपीज़ के नियर, बट यहाँ पे कोई भी बाजू का सपोर्ट नहीं दिख रहा है। यहाँ पे है बट यहाँ पे थोड़ा सा डाउन है, नियर सपोर्ट लेके अप ट्रेंड में भी जाता हुआ नजर आ रहा है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, हमें एंट्री कब लेनी है, हमें एंट्री तभी लेनी है जब कि ये जो ट्वेंटी का मूविंग एवरेज है ग्रीन लाइन है उसको ये क्रॉस कर जाए, मतलब जब भी share price ट्वेंटी के मूविंग एवरेज को क्रॉस करके अपसाइड चली जाएगी और ये फिफ्टी का मूविंग एवरेज नीचे आ जाएगा ट्वेंटी के, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप। अगर यहाँ पे आप ट्रेड लेते हैं, जैसे कि मैंने इस, इस ट्रे, इस जो ये जो ट्रेडिंग सिस्टम है इसको बहुत बार मैंने एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो यहाँ पे जैसे आप ले लेते एंट्री नियर फोर्टी टू रुपीज़, आपका share price अच्छा खासा मोमेंटम बनता। जैसे कि यहाँ पे कोई भी इस तरह का मोमेंटम नहीं दिख रहा है। डाउन ट्रेंड में कभी भी हमें अपसाइड मोमेंटम के लिए stocks नहीं खरीदना चाहिए। सो यहाँ पे हम जल्दी स्टॉक नहीं खरीदेंगे, थोड़ा वक्त देंगे, भले stock forty eight, forty five rupees के नियर आ जाए, एक बार हमें हमारा इंडिकेटर पता चल जाए कि हाँ भाई यहाँ पे बाइंग के लिए बोल रहा है तभी खरीदना है, ज़्यादा गड़बड़ नहीं करना है, ज़्यादा घाई नहीं करना है। इसका रीज़न ये है, discipline is more important इन टेक्निकल और इन एवरी सेक्टर। डिसिप्लिन है तभी आपको वहाँ पे सक्सेस मिलेगी। सो यहाँ पे देखते हैं वो कितना ज़्यादा अपसाइड जाता है और कितना नहीं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, ज़रूर देख लेना और अपने इसको portfolio में बिल्कुल भी तुरंत ना ऐड करें, बट वॉच लिस्ट में ऐड करके रखें।